Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Mummas and Babies. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फ्रूट्स इन winters, यानी कि क्या हमें सर्दियों में बच्चे को fruits खिलाने चाहिए, क्या हमारे बच्चे को इससे ठंड जुकाम लगने का खतरा होता है, और वो कौन सा समय है सर्दियों में जब हमें बच्चे को फ्रूट बिल्कुल नहीं खिलाने चाहिए, किन सिचुएशन में हमें बच्चे को खिलाने चाहिए, कब नहीं खिलाने चाहिए और कौन-कौन से fruits हमें बच्चे को खिलाने चाहिए। इस तरह के ढेरों सवाल दोस्तों मेरे पास अपनी वीडियोस में आते हैं फ्रूट से रिगार्डिंग। तो दोस्तों इन सारी क्वेरीज़ का आंसर मैं इस वीडियो में देने आई हूँ और मैं आपको बताऊंगी कि आपको सर्दियों में बच्चों को फल कैसे, कब, कितना मात्रा में खिलाना है और साथ ही साथ कब बिल्कुल नहीं खिलाना है। तो दोस्तों वीडियो एंड तक देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इस तरह की बहुत सारी बेबी केयर वीडियोस के लिए मेरा channel Mummas and Babies subscribe कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम शुरू करते हैं हमारा वीडियो। दोस्तों किसी भी मौसम में बच्चे को फल खिलाना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। फलों में ऐसी बहुत सारे न्यूट्रिशन होते हैं जो बच्चे की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छे रहते हैं। जैसे कि फलों में बहुत अच्छी मात्रा में कैल्शियम होता है, आयरन होता है, पोटेशियम होता है, प्रोटीन्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं और दोस्तों सारे न्यूट्रिशन जो कि एक बच्चे की ओवरऑल ग्रोथ के लिए बहुत अच्छे रहते हैं। तो दोस्तों फल तो आपको हर एक मौसम में बच्चे को खिलाने हैं, पर दोस्तों कुछ एक फल हैं जो आप विंटर में हो सके तो बच्चे के लिए अवॉइड कर सकते हैं, या फिर अगर आपके बच्चे को हल्की सी भी ठंड जुकाम है तब आप ये फल अवॉइड कर सकते हैं। विंटर में आपको फल खिलाते समय बच्चे को कुछ एक सावधानियां रखनी हैं। पहली सावधानी, आपको बच्चे को सुबह दस बजे से पहले फल नहीं खिलाने हैं और शाम को दो बजे बाद भी आपको सर्दियों में फल नहीं खिलाने हैं। अगर आपके यहाँ बहुत अच्छी ठंड पड़ रही है, यानी कि जो कुछ एक एरिए ऐसे होते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है और कुछ एक एरिए होते हैं जैसे कि मुंबई है, वहाँ ठंड उतनी नहीं पड़ती है, तो अगर आप ऐसे एरिया में रह रहे हैं जहाँ बहुत ज़्यादा ठंड है तो आप बिल्कुल भी दस बजे के पहले और शाम को दो बजे बाद आप बच्चे को बिल्कुल भी फल नहीं खिलाएं, क्योंकि दोस्तों फलों की तासीर थोड़ी सी ठंडी होती है और इससे बच्चे को ठंड जुकाम होने का खतरा रहता है। दूसरी चीज़ दोस्तों, अगर आपके बच्चों को हल्का सा भी कफ एंड कोल्ड है तो आप कुछ एक फल होते हैं जिनकी तासीर ज़्यादा ठंडी होती है, जैसे कि बनाना, केला। थोड़ा सा अगर बच्चे को हल्का सा कफ है और आपने बच्चे को बनाना खिलाया है तो बच्चे को उससे थोड़ा ज़्यादा कफ हो जाता है। आप दो तीन बजे बाद भी अगर ठंड में बच्चे को केला खिला रही हैं तो उससे भी बच्चे को वॉमिट हो सकती है, ठंड जुकाम हो सकती है। तो इसी तरह से दोस्तों आप मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग बच्चे को बनाना दे रही हैं तो उसके लिए नुकसानदायक हो सकता है। जैसे कि सर्दियों में दोस्तों गुआवा यानी कि अमरूद भी बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, तो दोस्तों आप अगर उसको भी दो बजे बाद देती हैं तो ये भी बच्चे के लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है।
दूसरी चीज़ दोस्तों, आप बच्चे को सर्दियों में फ्रिज से निकले हुए फल नहीं खिलाएं। आप हो सके तो बच्चों के फलों को सर्दियों में फ्रिज में ना रखें, बाहर ही रखें और बच्चे को कटे हुए फल भी आप नहीं खिलाएं। तो दोस्तों, आपको अगर बच्चे को बहुत छोटा बच्चा है तो आप प्यूरी की फॉर्म में बच्चे को अगर fruits दे रही हैं तो आप फ्रेश प्यूरी ही बच्चे को बनाएं। आप ये ना सोचें कि winters में कुछ ख़राब नहीं होता है। अगर आप बच्चे को फल भी दे रही हैं तो फ्रेश कटा हुआ दें, प्यूरी दे रही हैं तो फ्रेश बनी हुई दें। और दोस्तों, बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर का फ्रूट ही आपको बच्चे को देना चाहिए, इससे आपके बच्चे को ठंड जुकाम बिल्कुल नहीं होगी। और हाँ, अगर आपके बच्चे को ठंड जुकाम है, कोल्ड है, कफ है, बच्चा खांस रहा है, छींक रहा है, तो ऐसे में आप कुछ दिन के लिए फल अवॉइड कर सकती हैं। दिन में भी आप फल अवॉइड करें। अगर बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है बच्चे को तो आप दस बजे बाद भी बच्चे को फल नहीं खिलाएँ। तो दोस्तों, ये कुछ एक प्रिकॉशंस फॉलो करनी है। बच्चे को कोल्ड है तो फल नहीं देने हैं, शाम के टाइम बच्चे को फल नहीं देने हैं, अर्ली मॉर्निंग बच्चे को फल नहीं देने हैं, फ्रिज के निकले हुए फल नहीं देने हैं। अगर आप ये प्रिकॉशंस फॉलो करेंगी, और दोस्तों फ्रूट प्यूरी भी बहुत छोटे बच्चे को देते हैं तो वो भी आपको फ्रेश और थोड़ी सी गुनगुनी ही देनी है। तो आप देखेंगी, ये चीज़ें फॉलो करेंगी तो आप आपके बच्चों को आराम से फ्रूट खिलाएंगी और आपके बच्चे को हेल्दी भी रहेंगे और आपके बच्चे को किसी भी तरह की ठंड जुकाम होने का रिस्क नहीं रहेगा। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ बहुत जल्दी इसी तरह के एक और नए वीडियो के साथ। Till then bye bye.